नमस्कार प्यारे साथियों, मैं संदीप चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार रोजगार विद अंकित पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत शानदार होंगे, आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। तो एक बार आ जाएंगे सभी लोग क्लास में, जल्दी जल्दी से, जल्दी जल्दी से सभी लोग क्लास में जुड़ जाएंगे। आप सभी लोगों का, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं क्लास में। जैसे कि आपको पता है कि कल कथन एवं पूर्व धारणा का टॉपिक हमने समाप्त किया था, ऐसे ही आज हम कथन कार्यवाही के टॉपिक को समाप्त करेंगे। और ये जो टॉपिक है ना, ये जो टॉपिक है ये आपके लिए बहुत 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 उपयोगी हैं। प्यारे दोस्तों, अगर मैं आप लोगों की बात करूं कि वीडियो की रीजनिंग को 2018 में सबसे अलग क्यों बना दिया गया था, तो यही टॉपिक कारण रहे थे, यही टॉपिक कारण रहे थे। यहीं से ही अच्छे खासे क्वेश्चन देखने को मिले थे। बाकी तो सब एग्जाम में बराबर बराबर चीजें आती रही हैं। Direction, blood relation, ranking, sitting, puzzle, Venn diagram, syllogism, clock, calendar, dice, है ना, ये कोडिंग डिकोडिंग, ये सब चीजें तो हर एक में आती थी। फिर अलग क्यों बन गया सर? इसमें ये सब चीजें बिल्कुल नई आई थी। पहले ये बैंकिंग में आता था, फिर बैंकिंग से ये लगातार दो चीजों में आया था, एक तुम्हारे वीडियो वाले पेपर में और एक उसी दौरान लगभग एक मध्य प्रदेश पुलिस का कांस्टेबल का पेपर हुआ था, उसमें स्लॉग्स आया था। लेकिन उसमें गनीमत ये थी कि केवल स्लॉग्स तक ही बीती थी बच्चों पर। लेकिन यहाँ पर कथन कार्यवाही, कथन पूर्व धारणा, कथन अनुमान, कथन निष्कर्ष, कारण एवं प्रभाव, प्यारे दोस्तों निर्णय निर्धारण, है ना, प्यारे दोस्तों आ, मैं कहूँगा आंकड़ों की पर्याप्तता, बहुत सारी नई चीजें पूछी गई थी और वो सब चीजें नई नई चीजें मैं आपको सिखाऊंगा ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। कल मैंने आपको पूर्व धारणा के बारे में कुछ चीजें बताई थी और आज मैं आप लोगों को इसी संदर्भ में जो चीजें बताऊंगा। प्यारे दोस्तों, कथन एवं कार्यवाही के भी तरीके होते हैं। कमेंट को एक बार रोककर मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे तो शायद ज्यादा बेहतर समझ में आएगा, शायद ज्यादा बेहतर समझ में आएगा अगर मेरी बातों को आप बहुत ध्यान से सुनेंगे तो। सल सबसे पहले जैसे मैंने आप लोगों को कल की क्लास में भी बताया था कि भाई सबसे पहली बात होती है <coughs> किसी भी टॉपिक के लिए, किसी भी टॉपिक के लिए बेसिक चीजों को सीखना। अगर मुझे बेसिक चीजें पता है तो मैं उस टॉपिक में बहुत अच्छा कर जाऊंगा, मुझे बेसिक चीजें पता नहीं है तो मैं उस टॉपिक में बहुत अच्छा नहीं कर सकता। सर जो ये कथन एवं कार्यवाही होती है ना, पहले इसका बेसिक समझ लो, उसके बाद क्वेश्चनों की क्या है उसे तो आप लोग खुद उड़ा दोगे, लेकिन पहले बेसिक समझ लो कि किस हिसाब की कथन कार्यवाही सही होती है और किस हिसाब की कार्यवाही आपको गलत करनी है। तो जो कार्यवाही है, ध्यान से समझना, ध्यान से समझना, क्विज बच्चा एक कह रहा है स्लॉग्स में संभावना वाले क्वेश्चन नहीं कराए। मेरे दोस्त आइदर वाले क्वेश्चन नहीं कराए क्या मैंने? आइदर वाले तक ही आपके यहाँ पे रहेगा और आइदर में संभावना का ही केस है कि या तो फर्स्ट या सेकंड। प्यारे दोस्त उससे ज्यादा आपके सिलेबस में नहीं है, ना ही आएगा, ठीक है ना। तो जितनी चीजें पढ़ाई हैं वो सफिशियंट हैं, बशर्ते आपने ढंग से पढ़ी हो। संभावना वाला केस, आइदर वाला केस मैंने हर एक नियम से पढ़ाया है, हर एक नियम से पढ़ाया है। तो शायद आप उस दिन क्लास में हो सकता है कि अनुपस्थित रहे हो, तो मैंने आइदर वाला केस पढ़ाया है। बच्चे देखो भाई ध्यान से, कथन एवं कार्यवाही क्या है। प्यारे दोस्तों अगर मैं कार्यवाही की बात करूं तो कार्यवाही के दो प्रकार होते हैं। कितने प्रकार होते हैं? कार्यवाही के दो प्रकार होते हैं। नंबर एक जो कार्यवाही होती है वो मृदुल कार्यवाही होती है। मृदुल कार्यवाही को हम सरल कार्यवाही भी बोलते हैं। क्या कहा मैंने? मृदुल कार्यवाही को हम सरल कार्यवाही भी बोलते हैं। और प्यारे दोस्तों दूसरी कार्यवाही होती है कठोर कार्यवाही। दूसरी कार्यवाही होती है कठोर कार्यवाही। तो ध्यान से समझना, मैंने कहा मृदुल कार्यवाही और कठोर कार्यवाही, दोनों चीजों में अंतर क्या है? दोनों चीजों में आखिर क्या अंतर है? सर मृदुल कार्यवाही और कठोर कार्यवाही में अंतर समझो, एक एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश करूंगा। मानकर चलो प्यारे दोस्तों, जैसे कि मैं हूं, मैं हूं, आप हैं और एक तीसरा दोस्त है। मान के चलो मैं हूं, आप हैं और एक तीसरा दोस्त है। बेटा ये जो ए है, मैंने मान लिया कि ये मैं हूं, सही है। मैंने कहा जो बी है, मैंने मान लिया कि ये कोई अन्य दोस्त है, सही है। और मैंने कहा ये जो सी है ये आप हैं दोस्तों, ध्यान से समझना। मैंने कहा ए मैं हूं, बी कोई अन्य दोस्त है मेरा, सी आप हैं, आप हम तीनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, ठीक है। बेटा हम एक स्कूल में पढ़ते हैं, हम एक कॉलेज में पढ़ते हैं। प्यारे दोस्त जैसे ही हम पढ़ते हैं तो हम तीनों एक ग्रुप में रहते हैं, हम तीनों एक ग्रुप में रहते हैं। एक हमारा विपक्षी ग्रुप भी है, उसमें भी तीन ही लोग हैं, हम भी तीन हैं, वो भी तीन हैं। जब हम एक संगठन में रहते हैं तो वो हमसे कभी भी ना बहस करते हैं ना लड़ाई करते हैं, यानी वो हमसे डर कर रहते हैं, ऐसे समझ सकते हैं। एक दिन क्या हुआ कि जब मैं कॉलेज गया तो कॉलेज केवल मैं गया उस दिन, है ना, केवल मैं गया, ना तो मेरा अन्य दोस्त गया और जो मेरे आप दोस्त हैं ना ही आप गए। अब बेटा मैं अकेला गया। अब जैसे ही उन्होंने मुझे अकेला देखा तो आगे का सीन तुम्हें याद आ गया होगा कि फिर क्या हुआ होगा मेरे साथ। तो जैसे ही मैं अकेला गया तो उन लोगों ने भाई साहब मेरी कहानी एकदम इतिहास की तरह रचना शुरू कर दिया और मुझे इस तरीके से धोया, इस तरीके से धोया कि मैं शाम को, मैं शाम को अपने एक अन्य, मैं अपने एक अन्य व्यक्ति के पास, जो मेरा अन्य मित्र है, उसके पास जाके बोला कि मेरे भाई आज तो मैं उन्होंने धुन दिया।
आज तो मैं उन्होंने धुन दिया, मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता था, मैं सीधी बात है, मैं अपने दोस्तों को ही तो बताऊंगा। जब मेरे दोस्त से मैंने अन्य वाले दोस्त से कहा, कोई जो तीसरा दोस्त था, मैंने उससे कहा कि भाई आज उसने मुझे पिटाई कर दी, तो ये दोस्त कहता है कि ठीक है, कल उन लोगों से मिलेंगे और मिलकर पहले पूरी बात की चर्चा करेंगे कि क्या बात हुई है, आखिरकार क्या बात थी, किस वजह से लड़ाई हुई। संदीप क्या तुम्हारी गलती तो नहीं थी, तुमने तुमने कुछ कहा तो नहीं था, क्या ऐसे तो नहीं है पहले तुमने ही छेड़ दिया हो, क्यों भैया है, तो ऐसा तो कुछ नहीं है। तो इस बी ने बहुत बहुत मतलब ये कैसा निर्णय ले रहा है बताओ, बी कैसा निर्णय ले रहा है, ये कह रहा है कि बात करेंगे बैठकर, देखेंगे गलती किसकी है, उसके बाद देखेंगे क्या करना है। ये कितनी सच्ची सच्ची बात कर रहा है, बोलो कितनी सच्ची सच्ची बात कर रहा है। तो बेटा ये ऐसी बात कर रहा है कि जैसे कि मृदुल कार्यवाही की बात कर रहा है। कार्यवाही किस पर हो रही है? उन दोस्तों पर हो रही है जिन्होंने मुझे पीटा है। बात आ रही है समझ में? तो कहने का मतलब ये मृदुल कार्यवाही कर रहा है, ये ये मेरे साथ जीने मरने को तैयार ही नहीं है, है ना। यानी ये कह रहा है कि जी पहले बात करेंगे उनसे, देखते हैं गलती किसकी है। तो बहुत बढ़िया है। अब मैंने कहा कि भाई तुझसे तो बात नहीं बनेगी। अब मैंने क्या कहा, मैं आपके पास गया, मैंने आपसे कहा, मैंने आपके पास जाके ही खड़ा हुआ हूं, मैं आपके पास जाके ही खड़ा हुआ हूं। आपने कहा कि भैया संदीप भैया ये तुम्हारी आंखों पे नीले नीले निशान कैसे पड़ रहे हैं? मैंने कहा बताने की जरूरत है क्या, बताने की जरूरत है क्या? तो भाई साहब आपने तुरंत कहा सुधार देंगे उनको, चलो बैठो बाइक पे, मेरे साथ बैठो और बता मुझे उनके नाम क्या है, मुझे बता उनके नाम क्या है, मेरे साथ बैठ और चलते हैं और अभी बदला लेके आते हैं। ये कैसी कार्यवाही है? ये कठोर कार्यवाही है। ये कठोर कार्यवाही है कि एक साथ मेरी बात पर डिसीजन बिना सोचे समझे लेना और कहना कि चलो पीट के आते हैं, चलो पीट के आते हैं। तुम एक बात बताओ मुझे कि मेरी नजर में, मेरी नजर में मेरे दोस्त, मेरे भाई, ये बी वाला दोस्त बढ़िया है कि सी वाला दोस्त बढ़िया है? वो दोस्त बढ़िया है कि जिसने मुझे समझाया और आगे का कहा कि देखते हैं क्या है, पंखा बंद कर दे, और या फिर वो दोस्त बढ़िया है जिसने कहा कि चल बदला लेके आते हैं। कौन सा दोस्त बढ़िया है? तो आप सभी तो कहोगे जी सी वाला बढ़िया है, क्योंकि आपके मतलब का तो वो ही है। आप लोग कहोगे जी सी वाला बढ़िया है क्योंकि आपके मतलब का तो वही है, वही व्यक्ति तो है जिसने जिसने तुम्हारे लिए बदला लेने की ठानी है। लेकिन बच्चे बेशक सी वाला व्यक्ति मेरे लिए ठीक हो सकता है, पर प्रश्न में मृदुल कार्यवाही 99% केस में सही होती है। बात ध्यान से समझ लो, ये पहला पॉइंट समझ में आया। तो सबसे पहले आप लोगों को मैंने जो पॉइंट समझाया, मैंने समझाया कि मृदुल कार्यवाही 99% केस में सही होती है। सर ऐसा नहीं है कि एक परसेंट केस में कठोर कार्यवाही भी सही नहीं होगी, एक परसेंट केस में कठोर कार्यवाही भी सही हो जाती है। सर वो केस कौन सा होता है बेटा? जब किसी के विश्वास की बात हो। कठोर कार्यवाही कब सही होती है? जब किसी के विश्वास की बात हो, जब किसी के सम्मान की बात हो, जब किसी के सुरक्षा की बात हो, जब किसी के सुरक्षा की बात हो। ये विश्वास, सम्मान और सुरक्षा किसी एक व्यक्ति विशेष के भी हो सकते हैं, किसी सामाजिक समाज के भी हो सकते हैं और ये पूरे राष्ट्र के भी हो सकते हैं, किसी विशेष धर्म और किसी विशेष जाति के भी हो सकते हैं। बात आ रही है समझ में? आगे समझो। तो बच्चे मैंने कहा विश्वास, सम्मान और सुरक्षा क्या है? तो यानी यहां पर जब तीन चीजों की बात चल रही होगी तो मैं कहूंगा वहां पर कठोर कार्यवाही सही करने के चांस बनेंगे। बाकी कौन सी कार्यवाही सही होगी? मृदुल कार्यवाही सही होगी। बात क्लियर है? इतनी बात समझ में आई है? बहुत बढ़िया। यहां तक बताओ क्या बात क्लियर है? है? एक बच्चा कह रहा है बदला लेकर भी तो मृदुल बात हो सकती है। बेटा बदला लेके मृदुल बात कैसे हो जाएगी? बेटा जब एक धनुष से बाण निकलेगा तो दूसरे धनुष से भी बाण निकलेगा, तो वहां पर बात होने की गुंजाइश खत्म हो जाती है। वहां पर बात होने की गुंजाइश खत्म हो जाती है, वहां पर फिर सीधा युद्ध प्रारंभ हो जाता है। वो मृदुल कार्यवाही नहीं है, वो कठोर कार्यवाही है मेरे भाई, वो कठोर कार्यवाही है। सही है? चलो बहुत बढ़िया। तो यहां तक बात क्लियर है। अब थोड़े से क्वेश्चनों पर फोकस करेंगे। ये बातें आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आई होंगी कि हम मृदुल कार्यवाही का समर्थन करेंगे, हम कठोर कार्यवाही का समर्थन करेंगे तो तीन केस में करेंगे, जिसमें पहला केस किसी के विश्वास की, सम्मान की, सुरक्षा की बात हो रही होगी। बोलो क्लियर है? प्यारे दोस्तों ध्यान से देखो, प्यारे दोस्तों ध्यान से देखो, उत्तम चतुर्वेदी जी का एक क्वेश्चन है कि भैया जी क्या कथन कार्यवाही और निर्णय निर्धारण अलग-अलग होते हैं? हाँ उत्तम, ये अलग-अलग होते हैं मेरे भाई, दोनों अलग-अलग होते हैं। वो जो निर्णय निर्धारण है उसे कहते हैं हम डिसीजन मेकिंग, डिसीजन मेकिंग। और जो कथन कार्यवाही होता है बच्चे, इसमें हम थोड़ा सा अलग करेंगे। उसका कारण है, मैं बताऊंगा आपको, दोनों टॉपिक पढ़ाऊंगा, मैं आपको दोनों टॉपिक पढ़ाऊंगा कि किस किस तरीके से हम दोनों चीजों को समझते हैं, ठीक है। तो यहां तक बात क्लियर है। चलो भाई, कार्यवाही का मतलब क्या है? कार्यवाही का मतलब होता है किसी व्यक्ति पर एक्शन लेना। तो इसे इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Course of action. कथन एवं कार्यवाही बोलेंगे कोर्स ऑफ एक्शन। और उसे कथन आ, क्या बोला था इन्होंने दूसरा नाम, इन्होंने क्या बोला था दूसरा नाम?
इन्होंने दूसरा नाम क्या बोला था? निर्णय निर्धारण, उसे बोलेंगे डिसीजन मेकिंग। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। तो जैसे ये पहला क्वेश्चन है आपके सामने, थोड़ा सा सोच समझ के आंसर देना। क्वेश्चन बहुत अच्छी तरीके से आप सही कर सकते हो। लगभग 19-20 क्वेश्चन है और आप बहुत आराम से इन क्वेश्चनों को डिस्कस करने के बाद चीजों को सीखेंगे। एक बार आ, मैं भानु से अपील करता हूं क्वेश्चन साफ दिखा दिया जाए। तो एक बार क्वेश्चन को ध्यान से देखो, क्वेश्चन क्या है। मैं क्वेश्चन के एक एक शब्द को पढ़ूंगा दोस्तों, और आप लोगों को मेरे साथ, हो सकता है मैं ना दिख रहा हूं लेकिन क्वेश्चन आपको साफ दिख रहा होगा। तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहला क्वेश्चन क्या कहता है आपसे, तो एक बार बहुत ईमानदारी से क्वेश्चन को पढ़ेंगे और बताएंगे इसका सही जवाब क्या होगा। पढ़ो भाई, जल्दी से पढ़ो और बताओ कि इस क्वेश्चन का सही सही जवाब क्या होगा। जल्दी से क्वेश्चन को पढ़ो और बताओ इस क्वेश्चन का सही सही जवाब क्या होगा, सही सही जवाब क्या हो जाएगा। देखो क्वेश्चन कह रहा है शहर एक्स के उत्तर वार्ड के अंतर्गत, जो उत्तर वार्ड है ना शहर एक्स का, एक्स का मतलब कोई एक शहर है, उसमें एक्स वार्ड के अंतर्गत आने वाली मॉडल को, मॉडल कॉलोनी के निवासियों ने वार्ड ऑफिसर से, जो उस वार्ड का ऑफिसर है, अधिकारी है, लगा दो हमको, शिकायतें की हैं कि पिछले तीन दिनों से, पिछले तीन दिनों से वार्ड में पानी के नल में दूषित जल आ रहा है। इसका मतलब है कि पानी गंदा गंदा आ रहा है। आगे समझो, तथा नगर पालिका तथा नगर पालिका कर्मियों द्वारा अभी तक कोई कार्यवाही प्रारंभ नहीं की गई है। जो नगर पालिका के कर्मचारी हैं उन्होंने कोई भी कोई भी यहां पर एक्शन नहीं लिया है। तो अब क्या क्या कार्यवाही होनी चाहिए इस पर? ये तो उन्होंने एक लेटर दे दिया, ये उन्होंने एक लेटर दे दिया जहां के ऑफिसर को, शहर एक्स में जो उत्तर साइड थी वहां के ऑफिसर को उन्होंने एक लेटर दिया कि भाई हमारे यहां जो है तीन दिनों से पानी दूषित आ रहा है और नगर पालिका के कर्मचारियों ने इस पर कोई भी ध्यान नहीं दिया है। ठीक है, अब यहां से पहली कार्यवाही बनी कि वार्ड ऑफिसर को अपने कनिष्ठ अधिकारियों, बेटा कनिष्ठ का मतलब होता है छोटे अधिकारियों, छोटे अधिकारियों को उनके कर्मचारी वर्ग के साथ जल की वास्तविक स्थिति का जायजा लेने के लिए मॉडल कॉलोनी का दौरा करने का निर्देश देना चाहिए। बात में तो दम है। तथा जल नमूनों की प्रयोगशाला द्वारा जांच करवानी चाहिए, जिससे यह पता चले कि उस कॉलोनी के व्यक्तियों की बात में कितनी सच्चाई है। तो पहला वाला बिल्कुल मृदुल भी है और बिल्कुल सही भी है, लोगों के हित की बात भी है। बात आ रही है ना समझ में, लोगों के हित की बात भी है।
दूसरा है, उत्तर वार्ड के वार्ड ऑफिसर को निवासियों के विरुद्ध कार्यवाही प्रारंभ करनी चाहिए। ओहो सिट, समझो इस पॉइंट को। कह रहा है कि जो वहां के निवासी हैं, जो निवासी हैं उन पर ही कार्यवाही कर देनी चाहिए जिन्होंने नगर पालिका के कर्मचारियों के विरुद्ध शिकायतें दर्ज की हैं। बेटा उनको तो वैसे ही गंदा पानी मिल रहा है, उनको तो वैसे ही दूषित पानी मिल रहा है, तुम ऊपर से उन लोगों के साथ और उन पर कार्यवाही कर दो, क्या ये सरकार का सही निर्णय होगा? क्या ये उस ऑफिसर का सही निर्णय होगा? नहीं, ये तो बिल्कुल गलत निर्णय है। कठोर भी है और नाजायज भी है, कठोर भी है और नाजायज भी है, ठीक है। तीसरा, वार्ड ऑफिसर को अपने वार्ड इंजीनियरों को मॉडल कॉलोनी क्षेत्र में पानी के स्रोत एवं पाइपलाइनों की जांच का निर्देश देना चाहिए। ये बिल्कुल सही है। जो पाइपलाइन है उसमें कितनी गंदगी फंसी हुई है उसकी जांच होनी चाहिए, पता चलना चाहिए कि आखिर ये पानी जो पीछे से सही आ रहा है वो दूषित हुआ तो उसकी वजह क्या है, तो उसकी वजह क्या है, तो पता चलेगा कब, जब पाइपलाइनों की, कॉलोनी क्षेत्र में पानी के स्रोतों की, जहां से पानी आ रहा है, पाइपलाइन से आ रहा है, उनकी जब जांच होगी तभी तो पता चलेगा। तो कैसे बोलेंगे, पहली और तीसरी कार्यवाही अच्छी कार्यवाही है। अच्छा, वहां शब्द अच्छी नहीं मिलेगा, वहां मिलेगा उचित कार्यवाही है। तो क्या बोलूंगा, एक और तीन उचित कार्यवाही है। बताओ क्वेश्चन थम्स अप करके समझ में आया कि नहीं आया? आपको ये टॉपिक बहुत ज्यादा टफ लग जाते हैं, लेकिन सच बताओ जब मैं पढ़ा रहा हूं तो आसान नहीं लग रहा। यानी आपको अपनी सोचने की जिस दिन कला विकसित हो गई ना, जिस दिन आप लोगों ने, मैं मान रहा हूं दोस्तों कि इसमें कोई भी कोई भी फॉर्मूला नहीं होता है बेटा। ये ये घड़ी का वो सवाल तो नहीं है जिसमें तीन बज के पंद्रह मिनट पर मैं कह दूं कि sixty H difference eleven M upon two का फॉर्मूला लगा लो और आपका आंसर आ जाएगा। बच्चे ऐसा तो नहीं है इसमें, लेकिन जब हम अपने विवेक के आधार पर सोचते हैं और हमें यह बता दिया जाता है कि हमें किस आधार पर अपनी सोच रखनी है, तो निश्चित रूप से हम आंसर सही करेंगे। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगले सवाल पर चलूं, कोशिश करो कि आप अगले सवाल का आंसर भी बढ़िया कर पाओ। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, एक एक शब्द को ध्यान से पढ़ो। तो प्यारे दोस्तों कैसे करोगे इस क्वेश्चन को, एक बार आते हैं हम क्वेश्चन पर, बहुत आराम से, बहुत धैर्य से क्वेश्चन करके देखो और बताओ कि कौन सा वाला सही है। क्वेश्चन लगा दिया जाए कंप्यूटर महोदय।
चलो तो ध्यान से समझो क्वेश्चन को। मैं क्वेश्चन को एक बार बोल रहा हूं आपके सामने। कथन यह कहता है कि सरकार के सारे प्रयत्नों के बावजूद, सबसे पहली लाइन बहुत कुछ क्लियर करती है, इस लाइन को जहन में उतारना कि सरकार ने जितने भी प्रयत्न हो सकते थे वो सब प्रयत्न किए हैं। राज्य एक्स में पोलियो के 30 मामलों की रिपोर्ट मिली है, यानी 30 मामले ऐसे हैं जो राज्य एक्स में मिले हैं। दोस्तों ये कह रहा है क्योंकि उन बच्चों के माता-पिता को पोलियो के खिलाफ इस अभियान की सूचना नहीं मिली थी। बहुत बढ़िया। जो जो माता-पिता थे ना उन बच्चों के, लगा दो भैया, उन माता-पिता को इस पोलियो अभियान की सूचना नहीं मिली थी। बात आ रही है समझ में? जिसका मुझे डर था ना, आपने वही गलती की है। ये जितने भी दोस्त मेरे साथी मेरे भाई कह रहे हैं ना कि दूसरा वाला सही है, जिसकी मुझे डर था कि आप ये गलती करेंगे, आपने भी वही गलती की है। यानी पहला वाला है पोलियो से पीड़ित बच्चों के माता-पिता के खिलाफ कड़ी कार्यवाही की जानी चाहिए। देखो नहीं, एक तो उनके बच्चे ही बच्चे ही परेशान हैं, उनके आप उनसे भी कार्यवाही करोगे तो परिवार पर और भी विपत्ति आएगी, तो पहला वाला तो गलत है। अब जो आप लोगों ने दूसरा वाला सही किया है ना, जो आप लोगों ने दूसरा वाला सही किया है वो है राज्य में पोलियो ड्रॉप देने वाले डॉक्टरों के खिलाफ कड़ी कार्यवाही की जानी चाहिए। प्यारे दोस्तों, आपने जो दूसरा वाला सही किया है, आपके मस्तिष्क में ये विचार आया होगा कि जी जो इनके माता-पिता को जानकारी नहीं मिली थी इस अभियान की, इसमें डॉक्टरों की कमी ही तो रही। आपने यही सोचा ना गुड्डा, आपने यही सोचा ना कि इसके अंतर्गत अगर उनके माता-पिता को जानकारी नहीं मिली तो इसका मतलब उन डॉक्टरों की कमी ही रही होगी, क्योंकि उन डॉक्टरों को ही तो सूचना देनी चाहिए थी। लेकिन मैंने आपसे एक बात बोली थी स्टार्टिंग में कि मैंने कहा था कि सबसे पहली लाइन थी सरकार के सारे प्रयत्नों के बावजूद, समझना बात को, सरकार के सारे प्रयत्नों के बावजूद भैया उनको जानकारी नहीं मिली। और खुद सोचो बच्चे, अगर मानकर चलो सरकार के कहने पर इन डॉक्टरों ने कहीं भी अगर इस अभियान को लेकर सूचना नहीं दी तो फिर तो बहुत सारे परिवार, बहुत सारे परिवार इस सूचना से विमुख रहने चाहिए थे। लेकिन फिर क्यों केवल 30 परिवार, 30 मामले ही क्यों निकल के आए? फिर तो, फिर तो ज्यादा निकल के आने चाहिए थे।
समझ में आ रही है? और जो पहली लाइन है, जो पहली लाइन है उसने साफ साफ कहा है सरकार के सारे प्रयत्नों के बावजूद, यानी सरकार ने अपनी ओर से पूरी कोशिश की है, सरकार ने अपनी ओर से पूरी कोशिश की है। बेटा ऐसा भी तो हो सकता है, मैं दूसरा पॉइंट बताऊंगा यहां पर आपको कि और आपको क्या समझ के चलना है। जैसे मैंने कहा, पहला पॉइंट मैंने आपसे कहा कि मेरे भाई मेरे दोस्त, मैंने आपसे कहा कि 30 व्यक्ति नहीं आए, आपने कहा डॉक्टरों ने जानकारी नहीं दी। एक इसका दूसरा कारण यह भी तो हो सकता है कि जब वहां पर कोई जानकारी देने गया हो, जब मैंने आपसे कहा कि जब वहां पर कोई जानकारी देने गया हो तो ऐसा भी तो हो सकता है कि वो 30 मेंबर अपने घर पर ना मिले हों। लॉजिक बताओ मुझे, मुझे बताओ क्या ऐसा नहीं हो सकता? ऐसा हो सकता है। ऐसा भी तो हो सकता है वो वहां पर ना मिले हों, वहां कोई हो ही ना। बिल्कुल सही बात है, वहां कोई हो ही ना, मे बी हो सकता है। आप कहेंगे सर वो हो ही तो सकता है, तो बेटा डॉक्टरों ने जानकारी नहीं दी है, ये भी तो हो ही सकता है। अब यहां से एक कहानी ये निकल कर आ रही है कि किसी भी कार्यवाही को आप तब तक सही नहीं करोगे जब तक आप उसके बारे में शत प्रतिशत श्योर नहीं हो। बोलो क्लियर है? मुझे ईमानदारी से बताओ मेरे सभी भैया बहन, बेटा मैं सभी भैया बहन ईमानदारी से बताओ, क्या यहां तक बात क्लियर है? बच्चे मुझे लगता है आपको बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो रहा होगा, है ना, बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर हो रहा होगा। मुझे लगता है ये बहुत बढ़िया आपको समझ में आ रहा हो, ठीक है। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत बेहतरीन, बहुत शानदार मेरे दोस्तों, बहुत बढ़िया। तो बेटा मैं बोलूंगा कि दूसरा वाला भी गलत है, क्योंकि जब तक सही नहीं करूंगा, जब तक मुझे किसी के बारे में 100% जानकारी नहीं मिल जाएगी, बोलो क्या बात बराबर रहेगी। तीसरे क्वेश्चन पर चलूं, अब तो कर पाओगे, अब तो कर पाओगे। कोई बच्चा कह रहा है क्या पता नानी के घर गए हों, कोई कह रहा है जंगल गए हों, कोई कह रहा है कहीं बाहर गए हों, कोई कहीं और भी भेज सकता है। तुम लोगों की माया है, तुम ही कुछ भी करवा सकते हो उन 30 लोगों से, कुछ भी करवा सकते हो भाई साहब। और कुछ ऐसे भी हैं जो मेरी तरह डॉक्टरों के चक्कर लगा रहा हो, सही है ना? <laughs> ऐसा भी हो सकता है। पूरी स्थिति ऐसी चल रही है इस टाइम, घर में इतना बेकार माहौल हुआ पड़ा है। अगर एक आदमी को दवा दिलवा के लाता हूं ना, अगर लगता है एक आदमी ठीक हो गया तो दूसरा आदमी तुरंत पाता है बेड पे कि भैया अब मुझे ले चलो। पूरा घर भाई साहब डेंगू से पीड़ित है, पूरा घर।
और खुद मैं भी बीमार ही हूं, लेकिन लेकिन कोई बात नहीं है, आप लोगों की क्लासें रेगुलर चलेंगी दोस्त मेरे भाई, क्योंकि आपका पेपर, आपका जो पेपर है ना, वो बहुत मतलब कभी भी कुछ भी हो सकता है, कितना भी नजदीक आ सकता है। और मैं चाहता हूं जब आपका पेपर हो तब आपके दिल से एक आवाज आनी चाहिए कि इस बार वीडियो जरूर सेलेक्ट होंगे, हम वीडियो में जरूर सेलेक्ट होंगे। और वो कब हो पाओगे आप? जब आपको मैं लगातार पढ़ाऊंगा, लगातार पढ़ाऊंगा, ठीक है। चलो तो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। और हां, इस बार थम्स अप करो, कितने लोगों के हौसले बुलंद हैं कि अगले क्वेश्चन को मैं करूंगा भैया जी, अगले क्वेश्चन को मैं करूंगा। बताओ भाई जल्दी से, बताओ जल्दी से इसका आंसर क्या है, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। एक और क्वेश्चन आपके सामने बोर्ड पर है, एक और क्वेश्चन आपके सामने बोर्ड पर है, जल्दी से बताओ क्या होगा। बताओ भाई, क्वेश्चन पढ़ो। भानु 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 लगा दो। देखो भाई ध्यान से, कई यात्री हवाई अड्डे पर फंस गए। बहुत यात्री हैं जो हवाई अड्डे पर फंस चुके हैं। आगे कह रहा है क्योंकि तीसरे दिन तक, क्या तीसरे दिन तक लगातार भारी बर्फबारी के कारण उड़ानें रद्द करनी पड़ी है। चलो लगाओ भैया, यानी लगातार तीसरा दिन है जब हमें यह देखने को मिला कि भारी बर्फबारी हो रही है और उड़ानों को रद्द कर दिया गया है, रद्द कर दिया गया है। इस बार सेकंड अनुसरण कर रहा है बच्चों का, बहुत बढ़िया, love you love you love you, आप सभी के लिए ढेर सारा प्यार। अब खुशी होनी शुरू हुई है कि हाँ भाई, अब आपके आंसर शुरू हुए हैं, अब आपके आंसर शुरू हुए हैं, बहुत बेहतरीन आंसर हैं, बहुत शानदार आंसर हैं। तो पहला क्या है, सभी उड़ानें तत्काल फिर से शुरू कर देनी चाहिए। बेटा ये जो तत्काल शब्द है ना, तत्काल शब्द का मतलब होता है तुरंत। तत्काल शब्द का मतलब होता है कि जी अभी कर दो, इमीडिएट, तुरंत। क्या ये संभव है? ऊपर ऊपर कहीं भी ऐसी बात बताई गई है कि मौसम साफ हो चुका है? ऊपर तो लगातार तीन दिन से बर्फबारी है। क्या ऐसे में किसी भी विभाग को, किसी भी संस्था को, किसी भी सरकार को यह डिसीजन ले लेना चाहिए कि भाई ठीक है फ्लाइट उड़ा दो? मेरे दोस्त मौसम खराब है और वहां पर वहां पर लोगों के लोगों की किसकी आ, मतलब किस पर बात बनी हुई है? उनकी जान पर बात बनी हुई है। उनके उनके मैं सम्मान की भी बात नहीं करूंगा यहां तो, मैं कह रहा हूं उनकी तो जिंदगी की बात बनी हुई है। क्यों? क्योंकि बर्फबारी में जब जहाज उड़ेंगे तो कुछ भी हो सकता है, दुर्घटना हो सकती है। तो पहला वाला गलत है।
दूसरा, हवाई अड्डा प्राधिकरण को फंसे हुए यात्रियों के लिए ठहरने का उचित इंतजाम करना चाहिए। बेटा जब कभी भी आप लोगों को अपना आंसर बताने में झिझक हो, आप लोगों को लगे कि मैं कैसे सही करूं, तो आप लोगों को खुद अधिकारी बन जाना है वहां पे और बताओ कि आपके हिसाब से क्या है। तीन दिन से बर्फ पड़ रही है, मैं आपसे पूछ रहा हूं, आपसे, आप अधिकारी हैं, आप यहां पर हवाई अड्डा प्राधिकरण के अध्यक्ष हैं, मैं आपसे पूछ रहा हूं, मैं आपसे यह पूछ रहा हूं कि अगर आप इस कंडीशन में आप मालिक होते इसके, तीन दिन से बर्फ पड़ रही है जनाब, तीन दिन से बर्फ पड़ रही है, लोग परेशान हैं, क्या कहोगे? क्या आप पहला डिसीजन ये ले लोगे कि जहाज उड़ा दिए जाएं, या आप क्या कहोगे कि नहीं भैया, जो लोग हैं जो जिनको परेशानी हो रही है उनके पास छोटे-छोटे बच्चे भी होंगे, उनमें बहुत सारे लोग भूखे प्यासे भी होंगे, उनमें हो सकता है उन लोगों के लिए ओढ़ने बिछाने के लिए कुछ रहा, कुछ भी ना हो, तो आप क्या करोगे? उनके लिए रोकने का प्रावधान करोगे, उनके लिए खाने का इंतजाम करोगे। ये बहुत अच्छी बात है। बताओ भाई, क्लियर है? बहुत बढ़िया। इसका मतलब यह है कि दूसरा वाला बिल्कुल सही अनुसरण करता है। इसका मतलब यह है कि दूसरा वाला एकदम सही सही अनुसरण करता है। बोलो बात क्लियर हुई है दोस्तों? तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलूं। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज की क्लास का अगला सवाल बताओ, इसका जवाब क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है बोर्ड पर और बताइए एक बार कि इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। बताओ जल्दी से, जल्दी से बताओ राइट आंसर क्या हो जाएगा। बताएंगे भाई? <coughs> बताओ। <coughs> देखो ध्यान से, कह रहा है एक अस्पताल विशेष में, एक अस्पताल विशेष में कह रहा है दाखिल बड़ी संख्या में रोगियों में एक गंभीर संक्रामक रोग का निदान किया गया है। यानी कहने का मतलब यह है कि यह कह रहा है कि एक अस्पताल विशेष में कोई अस्पताल है, कोई अस्पताल है, तो कह रहा है कि दाखिल बड़ी संख्या में बहुत सारे लोग वहां पर रोगी हैं, एक गंभीर संक्रामक रोग, संक्रामक रोग आप जानते हैं जो एक रो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक जाता है, जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक चला जाता है, तो कह रहा है इसका निदान किया गया है। तो पहला क्या है, रोग के फैलाने के खतरे को देखते हुए इन रोगियों को तत्काल अस्पताल से छुट्टी दे देनी चाहिए। अब मैंने आपसे कहा आप उस अस्पताल के मालिक हैं, ऐसे समझो।
बेटा मैं तो आपको ही मालिक बना रहा हूं आज हर चीज का। मैंने कहा आप उस अस्पताल के मालिक हैं। आपसे किसी ने कहा मालिक मालिक यहां बहुत सारे लोग पीड़ित हैं और एक बहुत भयंकर रोगी पाया है, संक्रमित है, संक्रमित है, दूसरों को भी फैला सकता है। आप क्या कहोगे? सभी को कहोगे कि रोग के फैलने के खतरे को देखते हुए इन रोगियों को तत्काल अस्पताल से छुट्टी दे दो? क्या कहोगे कि भैया सबको यहां से भगा दो? क्या ऐसे कहोगे कि भैया सबको यहां से भगा दो? कहोगे ऐसे? नहीं, ये तो गलत है, ये तो गलत है, वो तो वैसे ही बीमार है, फिर कहाँ जाएंगे वो? आपकी जिम्मेदारी नहीं है कि आप मरीजों को वहां से खदेड़ दोगे, नहीं, आपका ये धर्म भी नहीं है, आपका ये कर्तव्य भी नहीं है और आपकी ये इंसानियत भी नहीं है। दूसरा, रोग को फैलने से रोकने के लिए अस्पताल को उचित संग रोग संगरोध की व्यवस्था करनी चाहिए। यह बिल्कुल सही है। यानी कहने का मतलब यह है कि रोग को फैलने के लिए उचित चीजें क्या हो सकती हैं, जैसे कि उनको अलग-अलग वार्ड में शिफ्ट कर दें, जैसे कि उन लोगों के लिए कुछ अलग से स्पेशल कि भाई इसके मरीज हैं यहां रहेंगे, इसके मरीज यहां रहेंगे, इनका ट्रीटमेंट ये करेंगे। मतलब फिर तो रोकने के लिए जो उचित व्यवस्था है उसमें प्रत्येक प्रकार की व्यवस्था आएगी, तो मैं उसे क्वारंटाइन भी बोल सकता हूं, वो अलग-अलग उन्हें शिफ्ट कर सकते हैं। बच्चे आप इसे थोड़ा सा ना, थोड़ा सा आप इसे आ, कोरोना कोरोना के हिसाब से सोच सकते हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। बताओ यहां तक बात क्लियर हुई है दोस्तों? क्या यहां तक बात क्लियर हुई है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें तो अगला सवाल आज की क्लास का आपके सामने पांचवां सवाल, बताओ इसका जवाब क्या है? बताएंगे जल्दी से कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, बताओ जल्दी। बताओ भाई। सर यूपी में बुलंदशहर से पढ़ रहा हूं। वाह मेरे शेर, बहुत बढ़िया। ओनली फर्स्ट इस बार बच्चों का आंसर आ रहा है। देख लेते हैं कि आखिरकार क्या होना चाहिए। एक बस के पुल से नदी में गिर जाने से, एक बस के पुल से, समझना, एक बस आ रही है पुल के ऊपर से, नदी में गिर जाने से कम से कम पंद्रह लोग मारे गए, पंद्रह लोग मारे गए तथा बड़े पैमाने पर घायल हुए। बताओ क्लियर है? पंद्रह लोग मारे गए और बहुत सारे लोग घायल हुए हैं, ठीक है। यहां पर आप लोगों ने, मुझे ऐसा लगा कि आप लोगों ने इस बार बिना सोचे समझे आंसर किया है। आपको सोचना चाहिए बच्चे, आपको समझना चाहिए मेरे दोस्त। कैसे? ये कह रहा है एक बस के पुल से नदी में गिरे जाने से पंद्रह लोग मारे गए हैं, बड़े पैमाने पर लोग घायल हुए हैं।
तो पहला वाला कह रहा है पुल के दीवारों को मजबूत बनाना चाहिए ताकि इस प्रकार की घटनाएं ना हो। ये तो खैर बहुत बढ़िया पॉइंट है। अब इसमें मैं ये थोड़े ही कहूंगा कि इन दीवारों को और कमजोर कर दो, ये थोड़े ही कहूंगा कि इन दीवारों को और भी कमजोर कर दो, ये तो नहीं बोल सकता। बात आ रही है समझ में? छत्राणी करुणा ठाकुर भैया जी मैं सौंदा हबीपुर से, वेरी गुड गुड़िया, वेरी गुड, बहुत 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 बढ़िया, ठीक है ना। तो मैंने क्या कहा, मैंने कहा मजबूत की तो मैं बात करूंगा। दूसरी बात, दूसरा आपने क्यों गलत किया ये मुझे नहीं पता चला, शायद आपने इसलिए गलत कर दिया कि आप लोगों को लगा, आप लोगों को लगा कि ये कठोर कार्यवाही है, लेकिन आपने कठोर कार्यवाही के अपवाद नहीं सुने थे क्या? दूसरा वाला ये कह रहा है कि बस का ड्राइवर तुरंत गिरफ्तार किया जाना चाहिए ताकि तथा उससे पूछताछ की जानी चाहिए। बेटा पूछताछ का मतलब बाबू भैया आप दारू पीकर ट्रक तो नहीं चला रहे थे, बाबू भैया का मेडिकल होना चाहिए, क्योंकि मैंने माना कि हो सकता है पुल कमजोर था, लेकिन भाई साहब सड़क पे से बस पुल पे गई कैसे, ये भी तो मुद्दा है। क्यों भाई? मुझे एक बात बताओ कि आ, मतलब ये जो बस थी ये सड़क है, पुल मान के चलो कहीं भी हो सकता है, तो यहां जब बस चल रही थी तो ये पुल मत साइड में हो गया या यहां हो गया या कैसे भी हो गया, तो एक बात बताओ, हो सकता है कि उन्हीं की कमी हो, लेकिन मैं क्या कहूंगा पूछताछ ही तो हो रहा है तुरंत। अगर वो ये कहता, समझो यहां कठोर कार्यवाही क्या होती, ये कहता बस के ड्राइवर को तुरंत गिरफ्तार करो और फांसी पे लटका दो, तो मैं इसे सही नहीं करता। लेकिन मेरे भाई पूछताछ करने में क्या दिक्कत है, पूछताछ करने में क्या दिक्कत है, मैं तो ये पूछ रहा हूं आपसे, बोलो कोई बच्चा बताओ कि पूछताछ करने में क्या दिक्कत है। पूछताछ करने में तो कोई दिक्कत नहीं है। क्यों भैया, मैं फांसी थोड़ी लगा रहा हूं उसे, मैं तो पूछ रहा हूं बाबूजी कैसे कैसे हो गई ये बात, या पुल कमजोर था ऐसे हो गई, या कोई और कारण रहा। पूछताछ करने में तो कुछ नहीं जा रहा है, नो प्रॉब्लम पूछताछ करने में, भाई सीधी बात है। हाँ तो मैं कहूंगा बस के ड्राइवर को तुरंत गिरफ्तार करो। और तुमने खुद देखा होगा ऐसे केस में क्या बस के ड्राइवर से पूछताछ नहीं होगी? और आप ही बता दो इस बात को। भाई मैं तो आपसे पूछ रहा हूं, क्या ऐसे केस में जहां पर पंद्रह व्यक्तियों की जान चली गई, बड़े पैमाने पर लोग घायल हो गए, क्या वहां पर वहां पर उससे पूछताछ भी नहीं होनी चाहिए? क्या यहां पर ये इनके क्या यहां पर ये इनके जीवन की बात नहीं हो रही? बताओ भाई, हो रही है ना? ठीक है, तो मैं क्या कहूंगा, दोनों के दोनों सही हैं, दोनों के दोनों सही हैं। बहुत बढ़िया। आ, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, उत्तम चतुर्वेदी कह रहे हैं भैया जी कहीं ड्राइवर भी साथ में मर गया हो? नहीं, ड्राइवर जिंदा है।
ड्राइवर जिंदा है। तुम कहोगे, तुम कहोगे कि भैया आपको कैसे पता है कि आपने उससे मुलाकात की थी? इसलिए पता है क्योंकि क्वेश्चन के अंदर बस के ड्राइवर को गिरफ्तार करने की बात चल रही है। इसका मतलब वो जिंदा है, मुर्दा नहीं है। अगर ऐसा केस होता तो उस बात को अलग से वो लिख रहा होता। बात आ रही समझ में? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मोनू चौधरी लव यू मेरे भाई, मोनू चौधरी बहुत बहुत प्यार। बोलो क्लियर है इतनी बात? आगे बढ़ जाऊं तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये आता हुआ, बताएंगे इसका आंसर क्या है, बताएंगे इस क्वेश्चन का क्या आंसर हो जाएगा। बोलो जल्दी से। मुझे उम्मीद है इस बार आप बहुत अच्छा आंसर करोगे और कोई भी गलत नहीं करेगा। सर मैं आपका स्टूडेंट हूं, आपके पास पढ़ाई से रिलेटिव कुछ काम है क्या सर जो मैं ऑनलाइन पर कर सकूं पार्ट टाइम? मेरा मैथ और रीजनिंग बेस्ट है और रीजनिंग में 100% एक्यूरेसी है लास्ट एसएससी एग्जाम में। फैजान, फैजान मेरे भाई, एक बार जो हमारी कॉलिंग टीम है आप वहां पर संपर्क करना इसके लिए, ठीक है ना। फिलहाल तो आप मुझे यही बताइए कि आपको किसी प्रश्न में डाउट तो नहीं है। आप एक बार कॉलिंग टीम के पास फोन कीजिए, मैनेजर सर आपसे इस रिगार्डिंग बात कर रहे होंगे, ठीक है ना। चलो भाई बताओ भाई जल्दी से, जल्दी से बताओ क्या होगा। तो क्वेश्चन कह रहा है पिछली शाम एक बहुत प्रसिद्ध 5 सितारा होटल, जानते हो 5 सितारा होटल, 5 स्टार रेस्टोरेंट की बात कर रहा है। कह रहा है कि मैं जेब कटने के 4 किस्से रिपोर्ट किए गए थे, यानी चार, चार किस्से हैं लगातार बैक टू बैक 4 बार जेब कटी है 5 स्टार रेस्टोरेंट में, होटल में, 5 स्टार में लगातार कटी हुई हैं। तो पहला कह रहा है होटल के स्टाफ को सतर्क रहने और किसी संदिग्ध व्यक्ति या गतिविधि की रिपोर्ट करने के लिए कहा जाना चाहिए। बात में तो दम है। कोई भी संदिग्ध व्यक्ति आ रहा है उसकी जांच होनी चाहिए, आते समय होनी चाहिए, जाते समय होनी चाहिए। क्यों 4 मामले, वो भी 5 स्टार। एक बात बताओ, जिस आदमी को पता है कि वहां जाकर जेब कटेगी तो वो क्यों जाएगा 5 स्टार में? पता पड़े रुपया देने से पहले ही जेब कट गई, किसी को लेके गया था रेस्टोरेंट में है और वहां पे खाया पिया, बहुत बढ़िया तरीके से सब्जी वाला घेवर भी लिया, बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें खाई पी, और भाई साहब समझ रहे हो ना सब्जी वाले घेवर को मैं क्या कह रहा हूं, हाँ पिज्जा की बात कर रहा हूं। तो पता चला कि खाना पीना खाया, उसके बाद बिल आया, जेब में देखा तो जेब कट गई, पर्स नहीं है, क्या करोगे? उसके सामने बर्तन धोगे? बताओ बेटा, मुश्किल से तो कर का लगाए, उसमें भी तुम बर्तन धोगे उसके सामने, फिर कैसे? फिर तो वो कभी ना देखेगी।
तो इसका मतलब यह है कि ये चीजें तो होनी चाहिए। मजाक कर रहा था, इस बात पे मत आइए तुम अभी। हाँ चलो आ जाओ। दूसरा वाला कह रहा है डाइनिंग एरिया और रिसेप्शन एरिया जहां ये घटनाएं घटी हुई हैं, अधिक सीसीटीवी कैमरे लगाए जाने चाहिए। बात ये भी सही है ताकि संज्ञान में आ सके कि कौन व्यक्ति ऐसा कर रहे हैं, कौन व्यक्ति ऐसा कर रहे हैं। दोनों के दोनों सही हुए हैं दोस्तों, दोनों के दोनों सही हुए हैं। बात समझ में आई है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, बताओ इसका जवाब क्या है। सभी प्यारे बहन भाई बताएंगे कि इसका जवाब क्या है। सभी प्यारे बहन भाई बताएंगे कि इस क्वेश्चन का सही सही जवाब क्या होगा। बताओ भाई, जल्दी से बताओ क्या होगा इसका जवाब। पढ़ो क्वेश्चन को एक बार ध्यान से, एक बार ध्यान से पढ़ो क्वेश्चन को कि इसका जवाब क्या होगा। ये कमेंट नहीं दिखाई दे रही तुझे? बताओ भाई जल्दी से इसका आंसर क्या होगा। जल्दी से बताएंगे सभी लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, बताओ। दूसरा वाला सही कर रहे हैं, कुछ बच्चे दोनों को सही कर रहे हैं, देख लेते हैं क्या सही है। लगाओ भानु भाई। विद्यार्थियों और माता पिताओं को कॉलेज से बार बार चेतावनी देने के बाद भी, ये कह रहा है कि चेतावनी देने के बाद भी, किसको? माता पिताओं को और विद्यार्थियों को कॉलेज से चेतावनी आ रही है कि परीक्षा में बैठने के लिए 75% अनिवार्य उपस्थिति, 75% अनिवार्य होनी चाहिए उपस्थिति के मानदंड को कुछ विद्यार्थियों ने अंततः पूरा नहीं किया है। तुम लोगों ने देखा होगा जो गवर्नमेंट कॉलेज होते हैं, प्राइवेट वाले तो ये हैं, बहुत सारे कॉलेज क्या पेपर देने आ जाइयो, कोई बात ना है, बारह हजार में एडमिशन पक्को, तू पेपर देने आ जाइयो। और सुन, पेपर पेपर तू भी ना देवे तो कोई बात ना है, हम का ऐसे ही पे दबा देंगे। तो प्राइवेट वाले तो बहुत ऐसे हैं जो जुगाड़ से करवा दें, लेकिन सरकारी वालों आपको पता होगा, आपको पता होगा कि पिचहत्तर परसेंट, जैसे बीएड वगैरह के एग्जाम होते हैं तो वहां पर पिचहत्तर परसेंट उपस्थिति अनिवार्य होती है, आया ना। तो उन कॉलेज वालों ने क्या किया, माता पिता के पास भी फोन करे और स्टूडेंट के पास भी, हेलो स्कूल क्यों नहीं आ रहे हो, अरे आपका बच्चा स्कूल नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है जी? लेकिन पूरी साल निकल गई पर वो पिचहत्तर परसेंट उपस्थिति कर ही नहीं पाया।
तो अब एक बात बताओ, आप उस स्कूल के मालिक हो, मैं तो आज तुम्हें इतने मालिक बना दूंगा, इतने मालिक बना दूंगा कि तुम यूं कहोगे भैया हमारा तो रिटायरमेंट ही कर दो अब। तो देखो ध्यान से, तो पहला कह रहा है कॉलेज को इस विशिष्ट मानदंड पर दृढ़ रहना बंद कर देना चाहिए। तो एक बात बताओ, अगर आप मालिक हो और आपकी बात कोई नहीं मान रहा है, पिचहत्तर परसेंट हाजिरी आपने नियम बना रखा है, माता पिता बात ना मान रहे, तो तुम क्या करोगे? ठीक है जी, अगर तुम ना आ रहे तो कोई बात ना है, हम अगली बार तो यह नियम ही खत्म करे दे रहे हैं। ऐसा कर दोगे मेरे दोस्त? ऐसे तो, ऐसे तो आप लोग कमजोर साबित हो जाओगे। कमजोर साबित नहीं करना है किसी कार्यवाही को, तो पहला वाला तो गलत कार्यवाही है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, चूककर्ताओं के, यानी जो लोग पिचहत्तर परसेंट नहीं कर पाए हैं, माता पिताओं या संरक्षकों को मिलने के लिए बुलाया जाना चाहिए। बेटा उनके जो माता पिता हैं या जो उनके कौन है, जो उनके कौन गार्जियंस होते हैं, जैसे किसी के माता पिता नहीं है तो उन्हें कोई तो पढ़ा रहा होगा, बड़ा भाई, चाचा, चाची और कोई बहन, कोई और रिश्तेदार, तो उनको बुलाने की बात कर रहा है। इसका मतलब यह है कि दूसरा वाला सही है दोस्तों, दूसरा वाला सही है, तो केवल दूसरा फॉलो करता है, केवल दूसरा अनुसरण करता है। बोलो क्या बात क्लियर है दोस्तों? वेरी गुड, बहुत सुंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी सेवा में, बताओ इसका जवाब क्या है, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। बताओ भाई जल्दी से इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। पहला कह रहा है दो स्थानीय क्लबों के सदस्य कभी-कभी, है ना, दो स्थानीय सदस्यों के क्लब हैं, मतलब दो स्थानीय, दो स्थानीय क्या बोल रहा है, दो स्थानीय क्लब हैं। स्थानीय का मतलब है दोनों क्लब एक स्थान पर हैं, आमने सामने भी हो सकते हैं, बराबर बराबर में भी हो सकते हैं। मुख्य सड़क पर एक दूसरे से लड़ते हैं। ये दोनों के दोनों मुख्य सड़क पर, जो मेन रोड है उस पर एक दूसरे से लड़ते हैं। कोई तो कारण रहता होगा, पता नहीं कारण क्या है। कारण लड़ाई का विद्यालय में सबसे ज्यादा क्या रहता था आप समझ सकते हैं। क्लब में हो सकता है कोई दूसरा कारण रहा हो, हो सकता है वो भी दोहर गया हो। कह रहा है और यातायात को रोक देते हैं। जब लड़ाई बाजेगी तो भाई सब वहां से कौन निकल के जा रहा है, है ना, कोई नहीं निकल के जा रहा, यातायात बाधित है। तो पहला वाला कह रहा है स्थानीय पुलिस थाने को मुख्य सड़क पर चौबीसों घंटे कर्मी तैनात करने चाहिए। बात सही है कि गलत है? सर बिल्कुल सही है, सर बिल्कुल सही है। आप लोग कहोगे भैया चौबीस घंटे क्यों? क्योंकि उसका कारण है।
उसका कारण है मेरे भाई, क्योंकि वो कह रहा है कभी कभी मुख्य सड़क पर एक दूसरे से लड़ते हैं। अब कभी कभी में ये नहीं पता कि वो कभी कभी कौन सा समय है, कुछ भी समय हो सकता है जब उसमें, जब उन दोनों ग्रुप में लड़ाई हो जाती है। पता नहीं है कि वो समय कौन सा है, कुछ भी समय हो सकता है, लेकिन इसीलिए मैंने कहा अब वो समय निर्धारित नहीं है तो हमें 24 घंटे लेके चलें जब तक उसका सॉल्यूशन नहीं हो जाता। ठीक है। दूसरा <clears throat> दूसरा क्या कह रहा है, तो दूसरा वाला ये कह रहा है कि लड़ाई झगड़े में लिप्त लोगों की शिनाख्त, शिनाख्त का मतलब होता है उनकी जांच करके, ठीक है, कि भैया कौन कौन है, उनको पहचान करके शिनाख्त की जानी चाहिए और उन्हें जेल में डालना चाहिए, उन्हें जेल में डालना चाहिए। बात बिल्कुल सही है, क्योंकि भाई साहब उन लोगों ने, अब आप लोग ये मत कहना भैया ये कठोर कार्यवाही है, यहां पर कितने लोगों की सुरक्षा की बात है, कितने लोगों के सम्मान की बात है, कितने लोगों के विश्वास की बात है। ये आए दिन प्रतिदिन वहां पर रोड को जाम कर रहे हैं, मेन सड़क पर जाम लगा रहे हैं, लड़ते हैं। क्या पता अगर दस लोगों को बंद करोगे तो दो की अकल ठिकाने तो आई जाएगी। तो बहुत बढ़िया ये डिसीजन, बहुत बढ़िया है। दूसरा कह रहा है, तीसरा कह रहा है, स्थानीय प्रशासन को तत्काल प्रभाव से दोनों क्लबों के प्रबंधन को भंग कर देना चाहिए। बेटा ये सही नहीं है। मुझे एक बात बताओ, मान के चलो कि कोई रेस्टोरेंट है, अब तुमने रेस्टोरेंट में खाना खाया, दूसरी पार्टी ने दूसरे रेस्टोरेंट में खाना खाया, उन दोनों में रेस्टोरेंट से बाहर निकल के सड़क पर बाज गई लड़ाई। मैं तो कह रहा हूं रेस्टोरेंट में बाज गई, तो इसका मतलब यह है कि रेस्टोरेंट तुम सील करवा दोगे, प्रबंधन को भंग करवा दोगे, मैनेजमेंट ही खत्म करवा दोगे। क्या ये सही कार्यवाही है? इसमें प्रबंधन की कमी क्या है? प्रबंधन कमी नहीं भैया, उसके पास लाइसेंस है, उसके पास लाइसेंस है, तो मैं क्या करूंगा? अरे वाह, बहुत बढ़िया। मोनू चौधरी कह रहे हैं पहली सैलरी दूंगा संदीप सर को। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया बेटा, मोह मत दिए। अगर वास्तव में कुछ करना चाहते हो तो जो लोग गरीब हैं ना, जो लोग गरीब हैं, एक बात ध्यान रखिए, बस उन लोगों के लिए कुछ कर दिए, उन लोगों के लिए कुछ कर दिए जो गरीब लोग हैं। मैं समझूंगा वो सैलरी मेरी जेब में आ गई, ठीक है ना। और मुझे बहुत अच्छी लगी आपकी ये बात की आप लोग इतने विश्वास से पढ़ते हो, इतनी मेहनत से पढ़ते हो प्यारे दोस्तों। कुल मिलाकर आप लोग ना, जो गरीब समाज के लोग होते हैं ना, देखो जैसे पता है होना क्या चाहिए, मेरा मानना ये है, हालांकि पता नहीं ऐसा मैं सही कह रहा हूं या गलत कह रहा हूं, कि जितनी हमारी आमदनी होनी चाहिए उसमें से थोड़ा सा हिस्सा हम लोगों को ज़िंदगी में ऐसे ज़रूर रखना चाहिए। कम से कम अभी जैसे हम कामयाब नहीं हैं, मैं आपसे ही बात कर रहा हूं तो एक अलग चीज़ है। तो हाँ, तो पता है होता क्या है? तो होता यह है कि जब हम कामयाब हो जाते हैं, जब हमें सफलता मिल जाती है, तो कम से कम हमें गरीब लोगों के लिए, जैसे किसी के बच्चे को ही पढ़ा दिया, क्या पता वो बच्चा, एक बच्चा ऐसा हो कि जो जिंदगी में कुछ नहीं कर सकता था, लेकिन आपने उसे पढ़ाया, वो अपने पैरों पर खड़ा हुआ, तो इसका मतलब क्या है, आपने एक जिंदगी नहीं बल्कि उसकी भी आने वाली तीन पीढ़ियों का सुधार कर दिया। इसका मतलब यही है। तो आप लोगों को ऐसे अपना करना है, ठीक है ना। चलो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दो सही है इसमें पहले वाले। इस क्वेश्चन पर आ जाओ, इस क्वेश्चन पर आ जाओ कि ये क्या क्वेश्चन है, बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएंगे। तो क्वेश्चन को ध्यान से देखो। स्थानीय स्कूल के बहुत से बच्चे पिछले छह महीनों से में लगातार चौथी बार, पिछले छह महीनों में लगातार चौथी बार स्कूल कैंटीन में तैयार किया गया भोजन खाकर बीमार पड़ गए। ध्यान से सुनना, छह महीने में स्कूल में एक कैंटीन है, स्कूल में एक कैंटीन है और उस कैंटीन में, उस कैंटीन में, उस कैंटीन में क्या हुआ कि छह महीने में लगातार चौथी बार ऐसा हुआ है जब बच्चे बीमार हो गए हैं उस कैंटीन का खाना खाने के बाद। ठीक है, तो पहला वाला कह रहा है स्कूल प्रबंधन को तत्काल कैंटीन का ठेका समाप्त करना चाहिए और मुआवजा मांगना चाहिए। बिल्कुल सही बात है। आप लोग कहोगे भैया जी ये क्यों सही है, और किसी बच्चे ने इसे सही भी नहीं किया है, और आप पक्का कहोगे भैया ये क्यों सही है, तो इसका जवाब सुनो क्यों सही है। इसका जवाब ये है, इसलिए सही है क्योंकि हमेशा कार्यवाही के बारे में एक पॉइंट और याद करो बच्चों, हमेशा एक पॉइंट और याद करो मेरे भाई, कि कार्यवाही में हमेशा जो माफी मिलती है वो पहली गलती पर एक परसेंट मिलती है, लेकिन यहां पर उसने लगातार चौथी बार बीमार किया है। समझ में आ रही है? यानी जब वहां कैंटीन के खाने से पहली बार लोग बीमार हुए होंगे तो खुद समझो क्या उस कैंटीन के संचालक को समझाया नहीं गया होगा? जब दूसरी बार बीमार हुए होंगे तो क्या फिर नहीं समझाया गया होगा? क्या तीसरी बार बीमार हुए होंगे तो क्या उस पर कुछ थोड़ी बहुत कार्यवाही नहीं की गई होगी? लेकिन वो लगातार कर रहा है, लगातार कर रहा है बच्चों को बीमार, तो ये जायज है। दूसरा वाला, स्कूल प्रबंधन को सभी बच्चों को कैंटीन से खाद्य वस्तुएं ना खाने के लिए कहना चाहिए। बात बिल्कुल सही है, कैंटीन से खाद्य वस्तु मत खाओ बच्चों, क्योंकि जैसे ही स्कूल विभाग को पता पड़ा, मान के चलो एक क्लास में बीस बच्चे बैठे हैं, जैसे ही पता चला दो बच्चे बीमार हैं, शेष बचे हुए अठारह बच्चों के बीच में यह अनाउंसमेंट होना जरूरी है कि बच्चों आप अभी इस कैंटीन से खाना मत खाओ क्योंकि यहां पर दो लोग बीमार हो गए। बात आ रही समझ में? बहुत बढ़िया। चलो आगे कह रहा है कैंटीन के <coughs> आगे कह रहा है कैंटीन के मालिक को लापरवाही के लिए तत्काल गिरफ्तार किया जाना चाहिए, तत्काल गिरफ्तार किया जाना चाहिए लापरवाही के लिए। बात यह भी सही है बेटा, तत्काल उसे गिरफ्तार किया जाना चाहिए, क्योंकि तीनों सही हैं। एक और बात बता रहा हूं, ये क्वेश्चन जब पेपर में आया था तो ये विवादित क्वेश्चन रहा था, आयोग ने इसका तीसरा वाला गलत माना था। ध्यान से सुनना मेरी बात, आयोग ने इसका तीसरा वाला गलत माना था, लेकिन आगे चलकर जब बच्चों ने इस पर रिट डाला, ये सीपीओ में आया हुआ क्वेश्चन था बच्चों, जब यहां पर सॉरी सीपीओ में नहीं, उसमें क्या कहते हैं आईबीपीएस में है, जो बैंक का एग्जाम होता है, तो बच्चे जब ये क्वेश्चन आया हुआ था, जब इस पर रिट डली थी, तो तीसरा वाला सही किया गया था। क्यों? क्योंकि बच्चों का कहना था जब तीसरे वाले को सही नहीं मान रहे हो तो पहला वाला ही कैसे सही हो गया। वहां जब तुम उसको मुआवजे की मांग कर रहे हो तो वह बिना गिरफ्तारी के दे रहा है। कोई आदमी ऐसा दिख रहा है तुम्हें कि बस उससे यूं कह दो जी भैया मुआवजा दे दे, वो दे देगो। उत्तम चतुर्वेदी कह रहे हैं ये प्रश्न मुझे मिला था आईबीपीएस में भैया। हाँ बिल्कुल, ये आया हुआ क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर आईबीपीएस में आया हुआ क्वेश्चन है। बच्चों मैं आपको बता देता हूं कि अगर इस क्वेश्चन की बात करूं तो ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन आया था आरबीआई ग्रेड बी ऑफिसर के पेपर में, आईबीआई ग्रेड बी ऑफिसर के पेपर में ये क्वेश्चन आया हुआ है। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, आपके पेपर में भी ये बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। आप लोगों को करने का तभी तो तरीका बता रहा हूं कैसे कैसे करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ, दसवां सवाल आज की क्लास का आपके सामने कि क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, बताएंगे सभी प्यारे बहन भाई, बताओ। क्वेश्चन कह रहा है पुलिस कांस्टेबल की भर्ती अभियान में भाग लेते समय भगदड़ के कारण एक उम्मीदवार की मृत्यु हो गई। कांस्टेबल की भर्ती अभियान में आपने कई बार ऐसा सुना भी होगा कि ऐसी घटनाएं हो जाती हैं। तो ये कह रहा है कि आ, ये कहना चाह रहा है कि भगदड़ के दौरान मृत्यु हो गई एक बच्चे की। तो कह रहा है कि भर्ती प्रक्रिया के प्रभारी को तुरंत निलंबित किया जाना चाहिए। बेटा ये तो गलत है, क्या पता उस, अब एक बात बताओ, उसकी वजह से थोड़ी ना हुई है, इस बारे में पता थोड़ी कि उसने मार दिया या किसने मार दिया उसे, भाई इस बारे में तो नहीं कह सकता। दूसरा है अधिकारियों के एक दल को उन परिस्थितियों का पता लगाने के लिए कहा जाना चाहिए जिनके कारण उम्मीदवार की मृत्यु हुई है, वेरी गुड। और एक सप्ताह के भीतर उसकी रिपोर्ट देने के लिए कहा जाना चाहिए, वेरी गुड। दूसरा वाला सही है, दूसरा वाला सही है। तीसरा वाला क्या कह रहा है? तीसरा वाला कह रहा है भविष्य में ऐसी घटनाएं टालने के लिए सरकार को गृह विभाग से कहना चाहिए कि उन्हें उम्मीदवारों की संख्या को अधिक दिनों में स्टैगर कर देना चाहिए। बिल्कुल सही कह रहा है, यानी अधिक दिनों का मतलब है कि जिससे भीड़ इकट्ठी ना हो, बच्चे धीरे धीरे बच्चे आते रहें, धीरे धीरे अपना वो काम कंप्लीट करते रहें, इस चीज की वो बात कर रहा है। ठीक है, तो दूसरा और तीसरा यहां पर अनुसरण करता है। बोलो बात क्लियर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन का नंबर है ग्यारहवां सवाल आपके सामने बोर्ड पर है, बताओ इसका जवाब क्या होगा, बताओ इसका सही जवाब क्या होगा। बताएंगे सभी प्यारे बहन भाई कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। स्कूल द्वारा दिया गया माध्यम भोजन खाने के बाद स्थानीय स्कूल के बहुत से विद्यार्थी बीमार पड़ गए। ये लगभग अभी मैंने सिखाया था आपको क्वेश्चन, आराम से करना। सर कल के दोनों प्रश्न करा दो, है ना, अविनाश कुमार सिंह कह रहे हैं। बाबू मैं कल के दोनों प्रश्नों को आज लाना भूल गया, कल मैं आपसे वादा कर रहा हूं कल उन दोनों क्वेश्चनों को मैं करा दूंगा आपको, ठीक है। आज मैं उनको लाना भूल गया, मैं टाइप कराना भूल गया उनको, तो मैं उनको कल करा दूंगा, ठीक है। आज आज एडजस्ट कर लो बस, कल वादा है आपसे। भानु एक बार याद दिला देना कल पहले ही। तो देखो भाई ध्यान से, पहला है सरकार के स्कूल के प्रधानाचार्य को तुरंत निलंबित कर देना चाहिए। सरकार के प्रधानाचार्य को तुरंत निलंबित कर देना चाहिए, ऐसे तो नहीं कर सकता बेटा, प्रधानाचार्य इसमें दोषी है या नहीं इस बात की क्या पता। दूसरा वाला है स्कूल के प्राधिकारियों को विद्यार्थियों के कारण का पता लगाने के लिए जांच शुरू करनी चाहिए। वेरी गुड है, अभी अभी समझाया था ये क्वेश्चन। सरकार को सभी स्कूलों को आदेश देने चाहिए कि अगले आदेश मिलने तक मध्याह्न भोजन याचना योजना को स्थगित कर दें। स्थगित का मतलब है रोक दें, तो ये भी सही है क्योंकि अभी पता नहीं चल पाया है किस वजह से बच्चे बीमार हुए हैं, तो अभी इस चीज को यहीं पर रोक देना चाहिए, ऐसा क्वेश्चन में कहा गया है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आज की क्लास का बारहवां सवाल, बताओ भाई इसका जवाब क्या है, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। एक और बेहतरीन शानदार क्वेश्चन आपके सामने बोर्ड पर है, बताएंगे जल्दी से इसका आंसर क्या है। बताओ प्यारे दोस्तों क्या है, जल्दी बताओ भाई। स्कूल और डिग्री स्तर पर, स्कूल और डिग्री स्तर पर बहुत से छात्रों को विषयों में महारत हासिल नहीं हो पाती है। बेटा क्वेश्चन दिखाओ पहले ने। कह रहा है स्कूल और डिग्री स्तर पर बहुत से छात्रों को कह रहा है कि विषयों में महारत हासिल नहीं हो पाती है, भले ही वे ऊंचे अंकों के साथ पास हुए हों। कह रहा है कि भले ही वे ऊंचे अंकों के साथ पास हुए हों। ठीक है, तो अब ये क्वेश्चन ध्यान से समझो कि यहां से क्वेश्चन आगे क्या कह रहा है। तो पहला वाला कह रहा है शिक्षा बोर्डों को वास्तविक प्रतिभा को पहचानने के लिए शिक्षा व्यवस्था को जांचना और संशोधित करना चाहिए, बिल्कुल सही बात है।
लगा दो भानु, बिल्कुल सही बात है पहला वाला, ठीक है। दूसरा कह रहा है सभी स्तरों पर शिक्षा व्यवस्था इस तरह डिजाइन की जानी चाहिए कि रटंत विद्या को हतोत्साहित किया जाना चाहिए, ये भी बिल्कुल सही है। यानी बात चल रही है किसकी, क्वेश्चन के हिसाब से देखो बेटा, क्वेश्चन के हिसाब से देखो, सभी स्तरों पर शिक्षा व्यवस्था, ये कह रहा है स्कूल और डिग्री स्तर पर बहुत से छात्रों को विषयों में महारत हासिल नहीं हो पाती है। महारत यानी वो कहना चाह रहा है कि जैसे कि बहुत सारे लोग बीएड कर ली, आता कुछ नहीं है, एमएससी कर ली, आता कुछ नहीं है, बहुत बड़ी बड़ी डिग्री ले ली, आता कुछ नहीं है, एलएलबी कर ली, लॉ के नियम नहीं पता, तो मेडिकल के बड़े बड़े कोर्स कर लिए, बुखार की गोली का नाम नहीं जानते। होता है ऐसा कि नहीं? पहले ये बताओ, सहमत हो मेरी बात से कि नहीं हो? बताओ भाई, मेरी बात से सहमत हो कि नहीं हो? क्या ऐसा होता है? अरे तूने एसी चला दिया भैया, ठिठुर जाऊंगा मैं ही, बंद कर इसे। बताओ भाई, यहां तक बात क्लियर है? तो कहने का मतलब ये हो गया कि ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, मतलब ये दोनों सही हो जाएंगे। तो ये बिल्कुल गलत है कि आप लोग डिग्री दिए जा रहे हो, उनकी शिक्षा का कुछ भी मतलब आप उनकी शिक्षा का कोई भी पैमाना ही नहीं लगा पा रहे हो, बस उनको डिग्री दिए जा रहे हो, ये गलत है। तीसरा है परीक्षा पत्रों की कठिनाई स्तर में काफी वृद्धि की जानी चाहिए। नहीं, ये गलत है, ये गलत है, क्योंकि इससे कभी भी आकलन नहीं हो सकता है बच्चे। तीसरा वाला सही नहीं है, ऑल राइट नहीं होंगे डुग्गू, क्योंकि तीसरा वाला इसलिए सही नहीं है, तीसरा वाला इसलिए सही नहीं है कि कठिन पेपर करना कोई सॉल्यूशन नहीं है। पेपर तो आप लोगों ने कहावत सुनी होगी, आसान तो सबके लिए आसान, कठिन तो सबके लिए कठिन, हाँ या ना? तो वो तो सबके लिए होता है, ठीक है। तो पहला और दूसरा ही सही होगा। नेक्स्ट अगला सवाल आपके सामने, दिखाओ भाई क्वेश्चन जल्दी से, जल्दी से एक बार क्वेश्चन का आंसर देंगे सभी प्यारे बहन भाई और बताएंगे कि सही जवाब क्या है। कैंटीन का एक और क्वेश्चन बैक टू बैक आपके सामने सेवा में हाजिर है, बताओ जल्दी से आंसर क्या है, जल्दी से बताओ। कह रहा स्कूल एम के व्यवस्थापक ने आगामी शिक्षण पत्र से अपने प्राइमरी सेक्शन के सभी विद्यार्थियों को अपनी कैंटीन से चाहे सरकार अनुदान भी ना दे तो मुफ्त अल्पाहार देने का निश्चय किया है। Very good, very good, very good. यानी स्कूल एम एक स्कूल है, वहां के जो व्यवस्थापक हैं, मैनेजमेंट संभालते हैं, उन्होंने कहा कि आगामी जो शिक्षण पत्र आएगा प्राइमरी सेक्शन के सभी विद्यार्थियों के लिए अगर कैंटीन से चाहे सरकार अनुदान ना भी दे, अनुदान भी दे ना दे, तो वो मुफ्त में अपनी ओर से उन्हें खाना देंगे। ये कह रहा है वो, सरकार ना देगी तो हम देंगे। बहुत से निर्धन विद्यार्थियों का जो अगले शिक्षण सत्र में नामांकन करना चाहते हैं, का स्कूल में नामांकन करेगी। देखो दोस्तों, ये कह रहा है बहुत से निर्धन विद्यार्थियों का जो अगले शिक्षण सत्र में नामांकन करना चाहते हैं का स्कूल में नामांकन करेगी। आपके हिसाब से क्या होना चाहिए, अभी लौट के चलेंगे इस पर। दूसरा कह रहा है कैंटीन संबंधी सुविधाओं एवं बर्तनों की जांच करनी होगी।
है ना, तथा इसे समुचित रूप से सामग्रियों की लेस रखने हेतु नवीन खरीदारी करनी होगी। बेटा मुझे इस बात की तो पता ही नहीं है कि उसे खरीदारी करनी होगी नहीं, ऐसा ये क्या इसमें कुछ कहा है कि उनके पास बर्तन नहीं है? ऐसा कुछ कहा ही नहीं कि उनके पास बर्तन नहीं है, कुछ पता नहीं है इसके बारे में, खरीदारी क्यों करनी पड़ी? क्या ऊपर यह दिखाया गया कि उनके पास कुछ है ही नहीं? हो सकता उनके पास हो और हो सकता ना भी हो, लेकिन मैंने क्या कहा था, जब तक आप सौ परसेंट श्योर नहीं आप नहीं कर सकते। और तीसरा कह रहा है आने वाले वर्ष में इस योजना को कार्यान्वित करने के लिए फंड की व्यवस्था की जानी चाहिए। हाँ ये बिल्कुल ठीक है। अब आप लोग कहोगे कि भैया फंड की क्या पता है कि नहीं है, बेटा इस बारे में हम नहीं कह सकते कि फंड है या नहीं है। उसका कारण क्या है? उसका कारण यह है प्यारे दोस्तों, क्योंकि फंड किसी भी विद्यालय में हर एक विभाग के लिए अलग-अलग होता है। अगर उन्होंने अभी इस चीज की सोची है तो रुपए भी उन्हें अभी इकट्ठे करने पड़ेंगे। ठीक है भाई, चलो बहुत सुंदर। तो मेरे दोस्त पहला वाला भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ एक बार। अगला सवाल क्या है, इस सवाल का आंसर बताएंगे, इस सवाल का आंसर बताएंगे जल्दी से, क्या होगा जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। इस क्वेश्चन का <coughs> राइट आंसर क्या होगा दोस्त, बताओ जल्दी से। बहुत आराम से सोच समझ के बताएंगे सभी प्यारे भाई, बहुत आराम से पढ़ के बताओ सभी प्यारे भाई कि इस क्वेश्चन का एकदम राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन कह रहा है आजकल बच्चे शाम को पढ़ने के बजाय टीवी कार्यक्रम देखना पसंद करते हैं। कह रहा है बच्चे पढ़ते नहीं है, टीवी कार्यक्रम देखते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन आगे कह रहा है जो बड़ों के लिए समस्या बनी है। लगा दे भाई। तो पहला वाला कह रहा है माता पिता को चाहिए कि वे अपने बच्चों की पढ़ाई के समय टीवी बंद रखें। बिल्कुल सही है भैया, पहले बच्चे अनुशासित कब होंगे? जब माता पिता अनुशासित होंगे। जब माता पिता अनुशासित होंगे तभी तो बच्चे अनुशासित होंगे। और दूसरा कह रहा है जो बच्चे इन कार्यक्रमों को देखने की जिद करें उन्हें माता पिता को लपेट देना चाहिए, मतलब उन्हें मारना चाहिए माता पिता के द्वारा। क्या ऐसे अनहोनी करोगे बच्चों पर? जब आपका अपने ऊपर नियंत्रण नहीं है, जब आपका अपने ऊपर नियंत्रण नहीं है तो आप बच्चों को भी नहीं पीट सकते। बात क्लियर है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया प्यारे दोस्तों। एक बार क्लास में 400 लाइक होने वाले हैं, दो लाइक की ही कमी है, तो एक बार ये जल्दी से पूरा कर दीजिए। टारगेट है 400 लाइक का, टारगेट तो खैर 500 का रहता है डेली, लेकिन कोई बात नहीं, वो 100 तो आप कर ही देंगे। फिलहाल हम 400 के टारगेट को छूते हैं। तो एक बार जल्दी से सभी प्यारे बहन भाई, जितने लोगों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, गौरव वर्मा कह रहे हैं पकड़ के कूट दें। हाँ बेटा तू ऐसी करे करिए, ठीक है, इतनों मारे करिए वाय कि इतनों। बेटा एक किसी ने कहावत कही है, मैरी कॉम फिल्म का एक डायलॉग है।
मैरी कॉम फिल्म का एक डायलॉग है, आपने सुना भी होगा, किसी को इतना भी मत डराओ कि डर ही खत्म हो जाए। मैं गलत कह रहा हूं? किसी को इतना भी मत डराओ कि डर ही खत्म हो जाए। ये वास्तविकता है। कहते हैं ना, वो गांव की कहावत ना है कि यहाँ पे तो इतनी मार पड़ी है, इतनी मार पड़ी है कि तो मोथर है वो है। हैं? मोथर शब्द सुनो है ना तुमने गांव में, तो वही वाली कहानी है कि ये तो भाई मोथर हो गया है। मोथर का मतलब क्या है? अब कितनी मार पड़ती रहो यहाँ पे ना कोई भी असर पड़े, तो वही चीजें होती हैं। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। तो यहां पहला वाला सही है बच्चे। नेक्स्ट अगला सवाल आपके सामने, बताओ जल्दी से इसका आंसर क्या है। जल्दी से बताओ इस सवाल का सही सही जवाब क्या होगा। इस सवाल का सही सही जवाब क्या होगा बताओ जल्दी से, जल्दी से बताएंगे सभी प्यारे बहन भाई, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। देखो भाई ध्यान से, पहला कह रहा है एक सिग्नल मैन की सूझबूझ तथा तुरंत की गई कार्यवाही से एक बहुत बड़ी रेल दुर्घटना होने से बची। बहुत बड़ी रेल दुर्घटना होने से बची सिग्नल मैन की, किससे? सूझबूझ से। उसने दो रेलगाड़ियों को एक ही पटरी पर आते देख तुरंत एक रेलगाड़ी को दूसरी ओर मोड़ दिया और एक बड़ा हादसा होने से बचा लिया। एक बड़ा हादसा होने से बचा लिया। बात आ रही है समझ में? तो पहला कह रहा है स्वयं चालित सिग्नल में आधुनिक तकनीक जिसमें अनेक कंप्यूटरों के जालों को अपनाना चाहिए ताकि इस व्यवस्था में बड़ी गलतियां ना हो। बिल्कुल सही है भाई, इस बार सिग्नल मैन ने देख लिया, कोई जरूरी तो नहीं है ना कि हर बार कोई ना कोई देख लेगा, दुर्घटना तो कभी भी हो सकती है, इसलिए पहला वाला सही है दोस्तों, पहला वाला सही है। दूसरा, उस चैतन्य चौकन्ने सिग्नल मैन को पुरस्कार देना चाहिए ताकि अन्य कर्मचारियों को प्रोत्साहन मिले। बिल्कुल सही बात है। मानकर चलो कि अगर किसी व्यक्ति ने किसी व्यक्ति ने कोई एक बहुत अच्छा काम किया है, किसी व्यक्ति ने बहुत अच्छा काम किया है, तो अगर उसे आप पुरस्कार दोगे ना, तो जो उस क्षेत्र में और भी लोग होंगे उन्हें क्या मिलेगा? प्रोत्साहन मिलेगा। उन्हें लगेगा कि भाई अगर इसे पुरस्कार मिला है तो अगली बार मैं भी मेहनत करूंगा, मैं भी बहुत अच्छा काम करूंगा, तो फिर मुझे भी ऐसा मिलेगा। ठीक है, तो ये ज्यादा बेहतर है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सुंदर बुकलाना, बहुत अच्छे विचार हैं गुड्डा, लेकिन ये जिंदगी में फॉलो भी करने हैं। दो महीने की सैलरी नहीं, एक की दे दोगे वो भी बहुत है, ठीक है भाई, एक की भी नहीं देनी बेटा, और महीने की थोड़ी थोड़ी दोगे वो भी बहुत है। बहुत बढ़िया। <laughs> उत्तम चतुर्वेदी, बहुत बहुत प्यार मेरे भाई, बहुत बहुत प्यार। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ एक बार। सोलहवां सवाल आज की क्लास का, सोलहवां सवाल आज की क्लास का आपके समक्ष आ, चु, आ चुका है। बताओ इसका आंसर क्या है भानु? ठीक, बताओ बताओ भाई, जल्दी से बताओ मेरे भाई। <coughs> बताओ जल्दी से इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, बताओ भाई जल्दी से, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। किसानों को दी जा रही सहायता का दुरुपयोग देखा गया था, यानी आपने देखा होगा बेटा, लगाना भानु एक बार हमको, आपने एक चीज देखी होगी बचपन में, एक कहानी थी कि बच्चे जो पीछे से मूंगफली आवे ना, वो चार दाने की आवे। अगर किसी ने सुनी हो समझी हो ये कहानी तो बताना। पीछे से जो मूंगफली आती है गरीब आदमी के पास, ये कहावत है कि वो चार दानों की आती है। धीरे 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 एक दाना कहीं खाया एक किसी ने, तो गरीब आदमी तक कितना दाना, एक दाना पहुंचता है। वही क्वेश्चन है कि क्वेश्चन कह रहा है कि जो किसानों को दी जा रही सहायता है उसका दुरुपयोग हुआ है। बात आ रही है समझ में? हाँ जी, चलो भाई, तो ध्यान से देखो, कह रहा है किसानों को दी जा रही सहायता का दुरुपयोग देखा गया था और इसे संबंध प्राधिकारियों के ध्यान में लाया गया था। ठीक है, तो पहला कह रहा है सरकार को संबंध अधिकारियों को आवश्यक दस्तावेजों का सत्यापन करते समय और सहायकी देने समय अधिक कड़ाई मतलब अधिक कड़ाई बरतने, कड़ाई जो होती है मतलब कठोरता के और सावधान रहने के आदेश देने चाहिए। तो बात बिल्कुल सही है, जब उनको पूरा राशन नहीं मिल रहा है, सब कुछ उनको मिलना चाहिए था, नहीं मिल रहा है तो होने चाहिए। दूसरा कह रहा है सहायकी का गलत दावा करने वालों के खिलाफ सरकार को कठोर कार्यवाही करनी चाहिए। यह भी बात बिल्कुल सही है, यह भी बात बिल्कुल सही है। तो दोनों के दोनों सही है दोस्तों, इसके अंदर दोनों के दोनों सही हैं, बात बराबर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता हुआ, बताओ इसका आंसर क्या। और ऐसा एक क्वेश्चन मिलता जुलता करा चुका हूं, ऐसा एक क्वेश्चन मिलता जुलता आज की ही क्लास में करा चुका हूं दोस्तों, बताओ इसका जवाब क्या है, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का सही।
बताओ भाई जल्दी से, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। चलो, पिछले कुछ दिनों के दौरान, आवाज आ रही भानु? पिछले कुछ दिनों के दौरान स्थानीय सरकारी अस्पतालों में भर्ती अधिकाधिक रोगी मलेरिया से पीड़ित पाए जा रहे हैं। यानी मलेरिया हो गया भैया, मलेरिया होगा उन लोगों को। क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि मलेरिया से पीड़ित सभी रोगियों को अस्पताल से तत्काल छुट्टी दे देनी चाहिए। पागल है गए, वो तो वैसे ही बीमार है, उन्हें छुट्टी और दे दो, छुट्टी और दे दो उन्हें। गलत है ना ये। दूसरा कह रहा है अस्पताल प्राधिकारियों को अस्पताल में नए रोगियों को भर्ती करने पर तत्काल रोक लगा देनी चाहिए। मतलब बाहर बोर्ड टांग दे क्या जी हाउसफुल है वो, और अब हमारे यहाँ कोई जगह ना है, मरीज कहाँ जाएंगे फिर, मरीज कहाँ जाएंगे? क्या ये कार्यवाही सही है बेटा? ये भी गलत है। मलेरिया से पीड़ित सभी रोगियों को एक अलग वार्ड में रखा जाना चाहिए, ये एक बिल्कुल सही बात है। यानी कहने का मतलब ये है आप इसे बहुत बेहतरीन तरीके से समझ सकते हो। बात समझ में आई है प्यारे दोस्तों? तो कहने का मतलब ये है कि मैंने आपको कल कथन एवं पूर्व धारणा जैसी चीजें पढ़ाई थी, आज मैंने आपको कथन कार्यवाही पढ़ाई। मैं उम्मीद करता हूं आप बहुत बढ़िया तरीके से, बहुत अच्छी तरीके से इनको समझे होंगे, बहुत शानदार तरीके से आप इनको बहुत बढ़िया तरीके से समझे होंगे प्यारे दोस्तों, ठीक है ना। सर जी ऑल कंपटीशन के रीजनिंग कहां से पढ़ें? मेरे दोस्त जिस बैच से आप पढ़ रहे हैं ना वो ऑल कंपटीशन कवर कराई देगा, दिक्कत मत लो। कोई टॉपिक रह जाता है तो रात को जो सीजीएल वाली क्लास है आप उसे भी ले सकते हैं, तो आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे उम्मीद है आप ना तो अब पूर्वधारणा में क्वेश्चन गलत करोगे, ना ही कार्यवाही में करोगे। बच्चे कल एक नए टॉपिक के साथ चलेंगे। बेशक एक दिन में एक टॉपिक खत्म कर रहा हूं, लेकिन उससे क्या फायदा है कि एक टॉपिक को चार चार दिन पढ़ाऊं। एक दिन में एक टॉपिक चल रहा है और बहुत अच्छी तरीके से आप समझ पा रहे हैं। जो बहुत बड़ा टॉपिक होगा उसे दो दिन या तीन दिन में भी लेंगे, लेकिन डिपेंड करता है टॉपिक कैसा है। तो कहने का मतलब यह है प्यारे दोस्तों, देखो ये बच्चा बैच की बात कर रहा है कि पेड बैच भी आएगा। बेटा पेड बैच मैंने आपसे कई बार कहा है, वीडियो का पेड बैच हम तब निकालेंगे जब यूट्यूब पर एक बार पूरा सिलेबस फ्री में करवा देंगे। यानी आरडब्ल्यूए की ये अलग खास बात है, एक पहचान है कि प्यारे दोस्तों, प्यारे दोस्तों जब हम यूट्यूब पर कोई भी बैच लाते हैं तो हम उसे पहले पूरा कराते हैं बिल्कुल फ्री में। अगर अंकित सर ने आपसे कहा है कि बैच फ्री में पूरा होगा तो ये मान लो कि ये, ये अंतिम सत्य है कि बैच कंप्लीट ही होगा और फ्री में ही होगा और बिल्कुल यूट्यूब पर होगा। बात आ रही है समझ में? तो बैच लेके आएंगे, जरूर लाएंगे, और अगर लगा कि सिलेबस खत्म करने के बाद भी पेपर में समय बचा है तब बैच लेके आएंगे, और लगा कि अब तो समय ही नहीं है, फिर हम प्रैक्टिस सेट शुरू कर देंगे बेटा। इसलिए पहले अभी बैच के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। अभी आप फिलहाल फ्री में पहले पूरा सिलेबस यूट्यूब पर कर लो, और जब आपको फ्री में मिल रहा है इतना अच्छा कंटेंट, तो फिर तो फिर आप लोगों को इधर उधर जाने की जरूरत ही क्या है, ये बताओ। जब आपको सब कुछ इतना अच्छा फ्री में मिल रहा है तो आपको रुपए खर्च करने की क्या जरूरत है। कहने का मतलब यह है प्यारे दोस्तों, बैच आएगा वीडियो का, लेकिन कब आएगा? आप लोगों को फिर भी लगता है कि यार मेरी तैयारी अभी बढ़िया हो गई है। देखो जैसे हम यूट्यूब पर तैयारी करते हैं, फिर हमको लगता है यार अभी पेपर में डेढ़ महीना या दो महीना है, फिर हमको लगता है यार अब मैं पढ़ाई छोड़ दूंगा तो मेरा नुकसान हो जाएगा, फिर आप उस बैच को ले सकते हैं। आपको लगे कि हाँ भाई अभी मैं बहुत बढ़िया तरीके से और अच्छा करना चाहता हूं, या मैं बिल्कुल ऐसा कर देना चाहता हूं कि मेरा सिलेक्शन हर हालत में हो जाए, तो भी आप बैच ले सकते हैं। लेकिन बच्चे पहले यूट्यूब पर हम आपको फ्री पढ़ाएंगे पूरा कोर्स, आप बिल्कुल चिंता मत करो। बाकी कमेंट में इंतजार करूंगा आप लोगों का, आप लोग कमेंट करके जरूर बताना क्लास आपको कैसी लगी है। बच्चे बच्चे मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।